अजी क्या जाग सब ठीक ठाक चाब आज थोड़ा सा बैट के साथ देखकर के शॉक में होगे है ना कि केडी सराज बैट के साथ कर क्या रहे है देखो मैं बताता हूं तुम लोग को आज स्टेडियम में आया हूं बहुत दिन हो गया है क्रिकेट नहीं खेला तो क्यों थोड़ा सा क्रिकेट खेली है और जब मैं आया हूं तो फिजिक्स भी बढ़ाना जरूरी है आप लोग का फिजिक्स बढ़ना जरूरी है स्टेडियम में आये हैं क्या पढ़ सकते हैं बैट के साथ में प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ सकते है हुआ क्या को हम लोगों यहां से सामने से बॉल भाल आए और मैंने यह शोट लिए घया ना यहां पर यहां से वहां गया इसने कौन सा पाथ कवर किया है इस Nur जो पर coal deprived हुक हम लोग क्या कहते है इस ट्रजेप्ट्री को ही हम लोग projectile motion कहते हैं और जो motion हुआ है कि कितनी dimension में हुआ है बचाओ दो dimension में two dimension motion है चीक है एक यह x axis के along हुआ है एक यह y axis के along हुआ है समझ में आती है बात हमने motion in a straight line पड़ा है तो इस projectile motion को भी हम दो dimension जो है यह x axis और यह y axis इन दोनों dimension को हम लोग अलग अलग पढ़ करके इस projectile motion को बड़ा easily deal कर सकते हैं देखिए कैसे यह जो ball यहां से चला था इस ball की दो velocities हूँगी एक velocity ball के पास ऐसे था तभी तो इसने x axis के along move किया दूसरा ball के पास velocity y direction में था तभी तो यह उपर गया वापस इस ऐसा path किया ऐसा path travel किया है समझ में आती है अब ball की मैंने आपको बोला दो dimension में break करेंगे अगर दो dimension में break करता हूँ तो इसकी initial इस ball के पास एक velocity था यू चीक है इस ball को दो velocities मिलेगा एक velocity इधर जा रहा है चीक है that is ux और एक velocity ऊपर जा रहा है that is uy चीक है अब यह जो ball चल था कितने angle पर चला है यह ball थीटा angle पर चला है कितने angle पर चला है थीटा angle पर चला है तो इस initial velocity के दो component होंगे एक x-axis के along और एक y-axis के along जो x-axis के along component है that is u cos theta जो की initial velocity of ball है और जो y component है that is u sin theta that is initial velocity of y along y-axis अब देखिए कमाल की x-axis के along कोई acceleration body के पास नहीं है y-axis के along body के पास एक acceleration है जो किसकी वज़े से है धर्ती की वज़े से लगता है earth की वज़े से लगता है जिसका value क्या है g जो continuously downwards लग रहा है चीक है अब क्योंकि इसके पास कोई acceleration x-axis के along नहीं है तो यह constant velocity से move करता रहेगा y-axis में क्या है नीचे की तरफ एक acceleration लग रहा है that is g तो उपर जाएगा velocity धीरे-धीरे decrease होगा एक point ऐसा आएगा जहां पर velocity क्या हो गया zero हो चीक है जब यह point का velocity zero हो जाता है उस time पर मेरा ball चलता चलता कहां पहुंचा है मेरा ball चलता हो यहां मतलब कि यह कहां पहुंच गया है maximum height पर पहुंच गया अब उसके बाद ball उन्हें वापस नीचे आना चालू किया तो ball वापस से नीचे आ रहा है आगे भी जा रहा है नीचे भी आ चीक है तो ball ने क्या करा tea time में यहां से लेकर यहां तक का distance cover किया है इस tea time को हम लोग क्या बोलते है time of flight और जो x-axis में ball नहीं यह जो distance travel करा है horizontal direction मे इसको हम लोग कहते है range समझ में आती है बचा चीक है अब जो छोटे-छोटे concept आपको ध्यान रखने है वो क्या है कि जब ball maximum height पर पहुंसता है तो उसका velocity कितना हो जाता है 0 हो जाता है जो ball का हम velocities को दो component में divide किये थी पहला वाला component x-axis के along that is u cos theta जो हमेशा constant रहेगा क्योंक acceleration नहीं है y-axis के along acceleration है जो कितना है जी हमेशा कहां लगता है downwards लगता है चीक है समझ में आती है बार ठीक है बचा तो यह हमारा हुआ ground to ground projectile अभी projectile motion complete नहीं हुआ है अभी the projectile motion बाकी है हमारा horizontal projectile भी बाकी है और inclined plane पर भी projectile motion होता है तो अगर आपको यह video बहुत अच्छा ल इतने ज्यादा आपके comments होंगे उतना जल्दी मैं आपड़ों के लिए horizontal projectile और inclined plane वाला projectile लेकर करके आज़ा हुआ थांक्यू गईस डाउनलोड e-career point app best life online quota coaching at your home